Hello friends, welcome back on my YouTube channel. Friends, आज हम, जैसे कि आप सभी को पता ही है कि मैंने लास्ट वीडियो डाली थी Shakespeare की Sonnet ही हमने कवर करी थी। तो आज भी हम Shakespeare की, William Shakespeare की एक Sonnet, Sonnet नंबर 30 को डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसका टाइटल है वेंट टू द सेशंस। ठीक है, तो ये जो Sonnet है मोस्टली आपको पता ही है कि William Shakespeare ने 154 सोनेट्स लिखे हैं, उसमें से आज हम Sonnet नंबर 30 को डिस्कस करने जा रहे हैं। और 126 Sonnet जो होती हैं, 1 से लेके 126 सोनेट्स उन्होंने अपने फ्रेंड को एड्रेस कर रखी हैं। एंड लास्ट 26 जो सोनेट्स हैं उन्होंने डार्क लेडी को एड्रेस की है, और जो 2 सोनेट्स बचती हैं ला-, लास्ट में वो गॉड को एड्रेस कर रखी हैं। ओके, गॉड ऑफ लव को एड्रेस करी हुई हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए Sonnet को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट स्टेंजा को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वार्टरन है जिसमें 4 लाइंस हैं। ठीक है, क्वार्टरन्स का मतलब पता ही होगा आपको। तो went to the sessions of sweet silent thought, went to the sessions of sweet silent thought का मतलब है कि जिस टाइम में पोइट हैं, ठीक है, तो पोइट जो है, जब पोइट जो है स्वीट साइलेंट थॉट के बारे में सोचते हैं, यानी कि पास्ट के जो मेमोरीज को याद कर रहे हैं, क्योंकि ये जो Sonnet जो है ये वाली 30, ये जो अपने फ्रेंड को एड्रेस कर रखे हैं, तो वो अपने फ्रेंड को जो है वो खो चुके हैं। ठीक है, पास्ट में वो उसे खो चुके हैं, लेकिन अब उनकी जो पास्ट की जो मेमोरीज़ हैं उनको वो याद कर रहे हैं। ठीक है, तो स्वीट साइलेंट थॉट जो है उनके माइंड में आते रहते हैं। उसके बाद बोलते हैं I summon up remembrance of things past, I summon up remembrance of things past, यानी कि ऐसे लग रहा है पोइट को जैसे कि पास्ट की जो यादें हैं, को-, पास्ट की जो कई चीज़ें जो उनके साथ हुई थी, वो उनकी जो यादें हैं वो पोइट को क्या कर रही है, समन अप, यानी कि पोइट को जो है बुला रही हैं अपने पास, मतलब ऐसे लग रहा है। उसके बाद बोल रहे हैं I sigh the lack of many a thing I sought. I sigh the lack of मतलब मैंने पोइट बोल रहे हैं कि उन्होंने उन चीज़ों की कमी महसूस हो रही है, उन्हें उन चीज़ों की कमी महसूस हो रही है जिनको उन्होंने कभी पाना चाहा था। आई सॉट, यहाँ पर सॉट ये सीक की पास्ट फॉर्म है सॉट, तो मतलब सॉट का मतलब होता है किसी चीज़ को डिज़ायर करना, ठीक है, किसी चीज़ को पाने की इच्छा रखना। तो पोइट बोल रहे हैं कि उन्होंने ना कई चीज़ों को जो है पाना चाहा था, मतलब जिन चीज़ों की कमी है उनकी लाइफ में। I sigh the lack of, lack का मतलब होता है जिन चीज़ों की उनकी लाइफ में कमी है वो उनको जो है कभी पाना चाहा था। And with old vows new veil my dear time's waste.
ओल्ड वॉइस मतलब पुराने जो वॉइस का मतलब होता है यहाँ पर सोरो, ठीक है, पेन, सोरो हो गया। तो और वेल का मतलब होता है कि रोना, ठीक है। तो पोइट बोल रहे हैं कि वो जो सोरो है, जो वो ओल्ड जो उनका सोरो है, जो पुरानी जो उनकी यादें हैं जिनकी वजह से उनको दुख हो रहा है, वो जो है मतलब उनसे उसको क्या हो रहा है, उनके माइंड में जो है बातें सारी आ रही हैं, ठीक है। और वो आती हैं उनके माइंड में तो वो ऐसे लगता है जैसे कि वो जो दुख है वो नए होते जा रहे हैं, न्यू वेल, न्यू वेल में जो है वो कन्वर्ट होते जा रहे हैं। और अपने फ्रेंड को पोइट बोल रहे हैं, जिसको वो पोएम एड्रेस कर रहे हैं कि ये पोएम जिस जिसको ये पोएम एड्रेस कर रहे हैं कि my dear times waste, कि मैं ये अपना टाइम वेस्ट कर रहा हूँ उन चीज़ों को याद करके, उन दुखों को याद करके, ठीक है। उसके बाद बोलते हैं then can I drown an eye unused to flow, unused to flow यानी कि वो आंखें जो कभी आंसुओं में बही नहीं, मतलब आंसू उन्होंने कभी बहाए ही नहीं। Then can I drown an eye, क्या मैं फिर आ, मतलब इन आंखों को जो है आंसुओं में डुबो सकता हूँ, ये ऐसे पोइट बोल रहे हैं, ठीक है। क्योंकि अब वो बहुत ही ज़्यादा सीरियस हो गया, बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है उनको, बहुत ही ज़्यादा मतलब इतना दुख महसूस कर रहे हैं, इतना याद कर रहे हैं अपने फ्रेंड को जिनको उन्होंने कभी खो दिया है, पास्ट में खो चुके हैं। तो कहते हैं कि वो आंखें जो कभी आंसुओं में बही नहीं, कभी आंसुओं में भीगी नहीं, then can I drown an eye, क्या मैं आंसुओं को मतलब क्या मैं इन आंखों को आंसुओं से डुबो सकता हूँ। उसके बाद बोलते हैं for precious friends hid in death's dateless night, यानी कि यहाँ पे जो है डेथ को जो है यहाँ पर एंडलेस नाइट से कंपेयर किया गया है। एंडलेस नाइट यानी कि कभी ना ख़त्म होने वाले, जैसे कि डेथ का आपको पता ही है, डार्कनेस को रिप्रेजेंट करता है। तो कहते हैं फॉर प्रीशियस फ्रेंड यानी कि जो उनके बहुत ही ज़्यादा करीबी जो उसके जो दोस्त थे, ठीक है। प्रीशियस का मतलब होता है वैसे तो कीमती होता है, लेकिन प्रीशियस यहाँ पर हाँ कीमती भी बोल सकते हैं क्योंकि वो अपने फ्रेंड से बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे ना, ठीक है। तो for precious friends hid in death's dateless night यानी कि डेथ को एंडलेस नाइट से कंपेयर किया गया और वो उन कीमती दोस्तों को याद कर रहे हैं जो कभी ना ख़त्म होने वाली रात में खो गए हैं, ठीक है, कभी ना ख़त्म होने वाली रात में पूरी तरह से खो चुके हैं। उसके बाद बोल रहे हैं and weep afresh love's long since cancelled woe, a weep afresh love's long यानी कि वो दुख फिर से ना, मतलब जब उनके माइंड में वो पूरी पास्ट की जो मेमोरीज आ रही हैं तो वो दुख जो उनके, उनको रोना भी आ रहा है और, और उनकी जो यादें जो है वो ताज़ा होती जा रही हैं, ठीक है। उनके अपने फ्रेंड के प्रति उनका जो प्रेम था वो बिल्कुल ताज़ा होता जा रहा है, जो कि कभी कैंसिल हो चुका था, ठीक है। तो मतलब कैंसिल हो गया था वो जो बिल्कुल ही ताज़ा होता जा रहा है वो दुख। उसके बाद बोलते हैं and mourn the expense of many a vanished sight, A moan, यहाँ पर मोन का मतलब होता है क्राई विद अ पेन, यानी कि दुख में रोना, ठीक है। तो and moan the expense of many vanished sight, यानी कि वो ना फिर से रोना चाहते हैं, उनका दिल कर रहा है फिर से रोने का, ठीक है, दिल नहीं कर रहा, मतलब जब उनको पास्ट की मेमोरीज आ रही हैं तो उन्होंने पहली लाइन में बोला था कि क्या मैं अपनी आँखों को जो है आंसू में डुबो सकता हूँ, तो अब ऑब्वियसली उनकी लास्ट लाइन में भी यही है उनका मतलब कि and moan the expense of many vanished sight, यानी कि वो जो दुख है वो ताज़ा होता जा रहा है, ठीक है। तो उनकी वजह से जो है उनके माइंड में जो है वो मेमोरीज को याद करना चाहते हैं, उनके मेमोरीज जो है उनके माइंड में आ रही हैं जो कि कभी गायब हो चुकी थी। वैनिश्ड का मतलब होता है कि गायब हो चुकी थी, जो दृश्य जो उनका गायब हो चुका था, जो कभी पास्ट में हुआ था, वो आज बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे अभी हो रहा है उनके साथ वो सब कुछ, ऐसा लग रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वार्टर में बोलते हैं, नेक्स्ट स्टैंजा में बोल रहे हैं, then can I grieve at grievances foregone, grievances is foregone. तो यहाँ पर पोइट बोल रहे हैं क्या मैं दुख को व्यक्त कर सकता हूँ, ठीक है, जो कि कभी वो दुख जो कभी बीत चुका था। फोरगोन का मतलब होता है दोस्तों विच हैज़ ऑलरेडी हैपेंड, जो कि पहले कभी पास्ट में हो चुका था, ठीक है। तो उसको कह रहे हैं कि वो दुख क्या मैं अब व्यक्त कर सकता हूँ, बिल्कुल ही ज़्यादा डिप्रेस्ड से हो गया पोइट अब, ठीक है। उसके बाद बोलते हैं and heavily from the woe to woe tell o'er, यानी कि हैवीली वोए टू वोए, यानी कि अब जो है उनका दुख इतना बढ़ गया है कि वो बहुत ही ज़्यादा दर्द सा महसूस कर रहे हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गया। हैवीली जो उनका दुख है उनके दिल से मतलब ऐसे निकल रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड से हो गया। उसके बाद बोलते हैं the sad account of fore bemoaned moan, the sad account, यानी कि पहले जो दुख की बातों में जो उनको शोक वो जो मना चुके थे, ठीक है, जो शोक उन्होंने मना चुके थे, वो बातें जो हैं पोइट को क्या कर रही हैं, फिर से दुख प्रदान कर रही हैं, फिर से दुख दे रही हैं। Which I new pays as if not paid before, which I knew pays मतलब जो वो जो कर्ज जो था, ठीक है, जो वो पहले चुका चुके थे, ठीक है, उनको अब वो फिर से चुकाना पड़ रहा है। अब कर्ज यहाँ पर मतलब जैसे कि वो जो दुख है, मतलब जो पोइट जो दुख अब जो व्यक्त कर रहे हैं वो पास्ट में भी कर चुके हैं, ये बातें जो हैं सब कुछ हो चुका है पास्ट में, लेकिन वो फिर से वही बात को जो है दोहरा रहे हैं, मतलब वो कर्ज जो है वो फिर से अब वो अदा कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये पोइट ये बोल रहे हैं which I knew pay as if not paid before, मतलब मैं अब वो चुका रहा हूँ जो मैंने पहले कभी चुकाया नहीं था।
ठीक है जी। उसके बाद बोलते हैं नेक्स्ट लाइन जो है वो कपलेट है। देखो, जो Shakespeare की जो सोनेट्स होती हैं, पहले जो तीन जो वो जो क्वार्टरन है, ठीक है, उसमें जो है बिल्कुल ही पता नहीं, मतलब पता क्या नहीं, मतलब बिल्कुल ही ज़्यादा एक सीरीज़ में चलती है, एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं ये तीनों क्वार्टर्स। लेकिन लास्ट में कपलेट में ऐसा लगता है कि सारा टॉपिक ही चेंज कर दिया। देखो अब लास्ट वाले लाइन में पोएट क्या बोल रहे हैं, but if the while I think on thee, मतलब if the while मतलब अब जिस टाइम पर मैं अब तुम्हें सोचता हूँ, ठीक है, I think on दी, मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ, तो सोच रहा हूँ, तो डियर फ्रेंड, डियर फ्रेंड बोल रहे हैं, but if the while I think on thee, मैं जब तुम्हारे बारे में सोचता हूँ dear friend, all losses are restored, मतलब जो पूरा का पूरा दुख है वो क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, एंड जो सोरोज़ हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं। तो मतलब अब देखो, पहले जो तीन स्टेंजा में कितना दुखी हो रहे थे, पास्ट की मेमोरीज को याद कर रहे थे, रो रहे थे, ठीक है, बिल्कुल ही डिप्रेस्ड हो गए थे, और लास्ट में जो कपलेट आया सब कुछ ही बदल गया, चेंज सा हो गया। कहता है कि जब तुम, मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ ना, तो मतलब मेरे जो सारे दुख हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है, जो सारे लॉसेज है जो मैंने कभी कभी खोया था, जो सबको खो चुके थे, वो भी जो है सारा कुछ ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे होती है शेक्सपियरियन Sonnet. अब हम शेक्सपियरियन Sonnet के राइम स्कीम की बात कर लेते हैं। तो फर्स्ट जो क्वार्टरन है उसकी राइम स्कीम होती है, फर्स्ट क्वार्टरन की राइम स्कीम है A B A B, second की है C D C D, third की है ई एफ ई एफ और लास्ट is couplet जिसकी है जी जी। तो आपको पता ही होगा कि शेक्सपियरियन Sonnet की राइम स्कीम होती है A B A B C D C D E F E F और जी जी। ओके, तो ये जो Sonnet जो Sonnet है Sonnet नंबर थर्टी है, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, आपके लिए यूज़फुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching this video.